नमस्कार, स्वागत है आप सबों का। कैसे हैं आप सब? तो चलिए थोड़ी सी सैर कर लेते हैं। बहुत ही खूबसूरत सा नज़ारा है। तो उस दिन हम गए थे ना नारियल लेने के लिए कार्बन्स को, उसी दिन मैंने ये वीडियो बनाई थी। पर उस दिन हम सारे वीडियो को तो एक साथ अपलोड नहीं कर सकते ना, क्योंकि वीडियो बहुत ज़्यादा लंबी हो जाएगी, फिर आप देखना भी नहीं चाहोगे। इसीलिए मैं बहुत थोड़े थोड़े वीडियो ऐसे मैं डालती हूँ। तो बहुत ही खूबसूरत सा नज़ारा है। सुबह का वक्त है, मैंने बताया था ना, सुबह छः बजे का नज़ारा है। सफाई कर्मचारी हर जगह, मैंने देखा हर जगह अपने काम में लगे हुए हैं, इसीलिए तो सड़कें इतनी साफ़, इतनी स्वच्छता है। तो देखिए, तो आज मैं वैसे अप्पम की रेसिपी लेकर आई हूँ। बोलते हैं हम मतलब authentic kerla स्टाइल appam। वैसे इसको वेल्ला अप्पम भी बोलते हैं, वेल्ले अप्पम भी बोलते हैं, या पाल अप्पम बोलते हैं। तो बहुत ही टेस्टी होती है, खाने में बहुत अच्छी लगती है। इसको आप चिकन स्टू के साथ या पोटैटो स्टू के साथ, वेजिटेबल स्टू के साथ या चिकन करी के साथ, या फिर बोलते हैं ना कड़ला करी, मतलब जो चने की सब करी बनती है उसके साथ खाते हैं। वैसे बहुत टेस्टी बनती है। तो आज मैं उसी की रेसिपी लेकर आप लोगों के लिए आई हूँ। आशा है आप सबों को पसंद आएगी। कई बार क्या होता है, लोग वीडियो देखते हैं, चले जाते हैं, सब्सक्राइब करना भूल जाते हैं। तो कृपया आप मुझे सब्सक्राइब कीजिए, क्योंकि आप सब्सक्राइब करेंगे तभी तो मुझे, मैं आगे बढ़ सकूँगी ना। तो मैंने अप्पम की रेसिपी के लिए, मैंने अप्पम को, अप्पम के लिए जो चावल लिए थे ना, उनको मैंने चार घंटों के लिए, रॉ राइस होता है जो कच्चे चावल होते हैं ना, उनको हम चार घंटों के लिए अच्छी तरह वॉश करने के बाद हम भिगा करके चार घंटों के लिए छोड़ देते हैं। और मैंने यहाँ पर ताज़े नारियल कस लिए हैं, फ्रेश कोकोनट है ये। और मैंने यहाँ पर नारियल का जो पानी होता है वो यूज़ किया है। अगर आपके पास नारियल का पानी नहीं है तो आप डाब के पानी को भी यूज़ कर सकते हो, टेंडर कोकोनट वाटर को भी यूज़ कर सकते हो। तो अब मैं इनको ग्राइंडर में डाल रही हूँ, ग्राइंड मिक्सी जार में इनको हम अच्छी तरह से इसमें डाल देते हैं। और फिर जो हमारा जो नारियल का जो पानी था ना मेरे पास, मैंने उसी को डाला है। पानी हम हिसाब से डालेंगे, बहुत ज़्यादा पानी नहीं डालेंगे, क्योंकि हमें थोड़ा सा टाइट टाइट जैसा पेस्ट के तरह होना चाहिए। हमारा जो बैटर होता है ना, थोड़ा टाइट ही होना चाहिए इसमें। फिर मैं इसमें, मैंने इसमें शुगर डालना भूल गई थी, वैसे इसमें शुगर भी जाता है, तो मैंने यहाँ पर अभी दो टीस्पून मैंने यहाँ पर शुगर डाल दिया। अगर आप ज़्यादा थोड़ा मीठा चाहते हो तो आप थोड़े से ज़्यादा भी डाल सकते हो। मैंने यहाँ पर दो टीस्पून ही लिया है। इसको भी डाल करके हम अच्छी तरह से चावलों के साथ इसको पीस लेते हैं। और मैं यहाँ पर वाइट पुट्टू पुड़ी आती है, मार्केट में अवेलेबल है, इजीली मिल जाती है, रवे के जैसे होती है। अगर आपको ये, ये मतलब पुट्टू पुड़ी नहीं मिलता है तो आप रवे, रवे को भी यूज़ कर सकते हो। मैंने यहाँ पर दो टेबलस्पून पुटपुड़ी लिया है। इसको बोलते हैं कप्पी काचल बोलते हैं। वैसे इसको जैसे हम बच्चों को देते हैं ना खाने के लिए रागी वगैरह ऐसे पकाकर वैसे ही बनाते हैं इसको। तो मैंने दो टेबल स्पून के हिसाब से मैंने थोड़े से पानी डाला है, बहुत ज़्यादा पानी नहीं डालेंगे। तो मैंने यहाँ पर लगभग हाफ़ कप पानी मैंने इसमें डाला है और इसको हम धीमी आंच में धीरे धीरे इसको हम कुक करेंगे। देखिए अभी गाढ़ी हो रही है ना, जैसे बच्चों को देने के लिए हम बनाते हैं ना, वैसे ही देखिए इसके टेक्सचर को देखिए पक जाती है। थोड़े से नमक भी डाल करके इसको हम पका लेते हैं। ये अच्छे से पक जानी चाहिए और थोड़ी सी टाइट हो जाए, हो जानी चाहिए, उबाल आ जा, जानी चाहिए इसमें। तो देखिए अब उबाल भी आ चुकी है और एकदम से पक चुकी है। अब हम इसको ऑफ़ करके ठंडे होने के लिए हम छोड़ देते हैं। और यहाँ पर मैंने अभी नारियलों को भी पीस लिया है। नारियल मैंने यहाँ पर मैंने दो कप चावल लिए थे तो मैंने एक कप नारियल लिया है यहाँ पर। एक कप नारियल लिया है मैंने और उसको भी अच्छी तरह से, बहुत अच्छी तरह से पीस लिया है। और उस दोनों को मैं अभी हल्के हाथों से थोड़े से मिक्स कर रही हूँ। इसको बाद में दोबारा से मिक्स करेंगे। इसके बाद जो हमने बनाया था ना, जो जो हमने ठंडे होने के लिए छोड़ा था ना, उसी को अब हम इस बैटर में हम इसको मिक्स कर देते हैं। देखिए, अब ये थोड़ी सी थिक हो चुकी है, इसको हम डाल देते हैं इस बैटर में। जो चावल और नारियल को हमने पीस कर रखा है ना नारियल पानी में, उसी में हम अब इसको मिक्स करते हैं। इसमें डालने के बाद हम हाथों से ना बहुत अच्छी तरह से मिक्स करेंगे, क्योंकि अगर आप स्पून या चम्मच यूज़ करते हो तो उसमें उतना अच्छा सा एक मिक्सिंग नहीं होती है, क्योंकि इसको हाथों से ही मिक्स करना ज़रूरी होता है, क्योंकि हमारे हाथ की गर्मी भी उसमें जाती है और हाथों से बहुत अच्छी तरह से मिक्स होती है। तो इसको बहुत अच्छी तरह से हम मिक्स करेंगे। बहुत अच्छी तरह से हम इसको मिक्स करने के बाद इसमें थोड़े से नमक भी डाल करके हम इसको रात भर के लिए बंद मतलब एक दस से बारह घंटों के लिए हम इसको छोड़ देते हैं फर्मेंट होने के लिए। तो देखिए अब मैंने उसको रख दिए हैं, फर्मेंट होने के लिए हम इसको रखेंगे, क्योंकि आजकल थोड़ी ठंडी हवाएँ चल रही है और बहुत थोड़ी ठंडी है हमारे यहाँ पर, मौसम थोड़ा सा ठंडा है ना, तो इसके लिए ये मतलब इसको फर्मेंट होने में थोड़ा टाइम लगता है ठंडे की वजह से। तो मैं उसको इस तरह से जो हमारा राइस कुकर आता है ना, थर्मल राइस कुकर, मैं इसके अंदर में इसको प्लेस करती हूँ, इसके अंदर में मैं रखती हूँ, तो आराम से जो है मतलब गर्मी मिल जाती है उसको और वो आराम से मतलब फर्मेंट हो जाता है। और दूसरे दिन देखिए रात भर के लिए मैंने इसको छोड़ रखा है फर्मेंट होने के लिए। और ये देखिए सुबह के जो नज़ारे हमारे बेटा जी उठकर बैठे हुए हैं।
तो ये आज सुबह की तस्वीर, तस्वीरें वीडियो है ये। तो फिर देखिए मेरे किचन को देखिए कैसे पड़ा हुआ है अभी। मैंने वैसे थोड़े कुछ काम कर लिए थे मैंने अप्पम के लिए मैंने जो है अंडा करी मैंने बना लिया था। तो ये देखिए देखते हैं हमें कैसे, हमारा बैटर किस हाल में है। ये देखिए अच्छी तरह से अब फर्मेंट हो चुका है। इसको रात भर ना किसी गर्म जगह में हमको रखनी चाहिए, तभी अच्छा अच्छी तरह से फर्मेंट होता है। ये देखिए, जैसे डोसा माव फूलता है वैसे तो ये नहीं फूलेगा, उतना ज़्यादा तो नहीं फूलता है, पर एक अच्छा सा टेक्सचर आ जाता है इसमें। ये देखिए अब एकदम हमारा अप्पम का माव एकदम तैयार और इसकी कंसिस्टेंसी देखिए एकदम से ठीक ठीक है। अगर आपको लगता है कि थोड़ा टाइट है तो आप उसमें थोड़े से दूध मिला लीजिए या फिर नारियल का पानी है तो नारियल का पानी डाल दीजिए। वैसे मुझे अभी उन सब की ज़रूरत नहीं है क्योंकि एकदम करेक्ट कंसिस्टेंसी है इसकी। इतना ही हमको चाहिए। तो अब हम अप्पम बनाने की तैयारी करते हैं। तो थोड़े से जितने हमको ज़रूरत है उतने बैटर को हम ले लेंगे, बाकी को हम वैसे ही छोड़ देंगे क्योंकि बार बार अगर हम उसमें चम्मच डालेंगे या स्पून डालेंगे तो उसका टेक्सचर जो है ख़राब हो सकता है। तो मैंने जितने चाहिए था उतना मैंने ले लिया और अब हम अप्पम बनाएँगे। यहाँ पर हमारी अप्पा चट्टी बोलते हैं इसको, अप्पम बनाते हैं इसमें। तो मैंने कहा था मैंने एक करी भी तैयार कर ली है। देखिए अप्पम का बहुत अच्छा कॉम्बिनेशन है अंडा करी भी, तो मैंने यहाँ पर एक करी बना दिए हैं। और अब अप्पम को डालेंगे हम, जैसी हमारी ये जो इसको चट्टी बोलते हैं कढ़ाई, तो इसमें बैटर को डाल करके हम ऐसे ऐसे घुमाएँगे। एक स्पून, एक मीडियम साइज़ स्पून में एक स्पून डालने से ही बस हो जाती है। घुमाने के बाद इसको हम धीरे से बंद कर देंगे। आंच मीडियम होनी चाहिए, ना ज़्यादा बहुत ज़्यादा हीट होनी चाहिए और ना बहुत ज़्यादा कम, तो हम मीडियम में रखेंगे। और देखिए थोड़ी देर में हमारा अप्पम तैयार हो चुका है। अब हम इसको अच्छी तरह से निकाल लेते हैं। अब इसके चारों साइड के आप इसके लेस को देखिए, अच्छे अप्पम की यही होती है निशानी, इस तरह से होना चाहिए। तो देखिए बहुत टेस्टी टेस्टी अप्पम बनकर तैयार हो चुकी है हमारी। इसी तरह से हम बाकी के अप्पम को भी हम बना लेते हैं। और इस तरह एक चौड़े वाले बर्तन में ना इसको हम मतलब फैला कर रखेंगे, एक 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 के ऊपर एक नहीं रखेंगे, जैसे हम चपाती रखते हैं ना वैसे नहीं रखेंगे। इसी तरह से हम बाकी के अप्पम को भी बना लेते हैं। आराम से आप इस तरह से कढ़ाई को घुमा दीजिए, बस हो गई। तो इस तरह से अब हमारा अप्पम तैयार हो रहा है। इस तरह से सारे अप्पम को हम बना लेते हैं और इस तरह से हम उनको फैला कर रखेंगे, इस तरह एक के ऊपर ऐसे रखेंगे। तो देखिए हमारी अप्पम तैयार है। आशा है आप सबों को पसंद आई होगी। आप ट्राई करके देखिए और मुझे कमेंट्स में बताइए कि आपका अप्पम कैसे बना था। तो आप सबों को।